दोस्तों, अगर आप एक सैलरीड एम्प्लॉय है तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। सरकार द्वारा एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो 1 सितंबर 2023 से लागू होगा और इस नोटिफिकेशन के थ्रू अब आप अपनी टैक्स लाइबिलिटी को कम कर पाएंगे, यानी ज़्यादा से ज़्यादा सैलरी जो है वो आप अपने घर पर ले जा सकते हैं। ये बेनिफिट ज़्यादातर जो हायर सैलरीड पर्सन है उन लोगों के लिए ज़्यादा फायदेमंद हो सकता है। दोस्तों, पूरा नोटिफिकेशन जानेंगे आज के इस वीडियो के अंदर, क्या डिडक्शन, क्या छूट आपको मिलने वाली है, कैसे आप अपनी सैलरी की टैक्स लाइबिलिटी को कम कर पाएंगे, जिसके लिए हम पूरा नोटिफिकेशन भी आपको बताएंगे, इसके रिलेटेड एग्जांपल भी आपको देंगे, जिससे आपको समझाएंगे कि कैसे आप अपनी सैलरी को जो है वो कम करके अपनी टैक्स लाइबिलिटी बचा सकते हैं। यानी आपकी जो सैलरी है, जो डिडक्शन आप क्लेम करके उस डिडक्शन से आप अपनी टैक्स लाइबिलिटी को कम कर पाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपना टैक्स कैसे बचा पाएंगे, जिसके बारे में आज के इस वीडियो के अंदर हम डिटेल में डिस्कस करने जा रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशन रिगार्डिंग हमारे वीडियोस रेगुलरली मिलते रहें। आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो और जानते हैं 1 सितंबर से क्या छूट सैलरीड क्लास पर्सन को दी जाएगी सरकार द्वारा। दोस्तों, आइए स्टार्ट करते अपने वीडियो को, जानते हैं सैलरीड क्लास पर्सन कैसा फायदा ले सकता है जो सरकार द्वारा लेटेस्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इस नोटिफिकेशन के अंदर जो बेनिफिट दिया गया है वो एकोमोडेशन रिलेटेड दिया गया है। क्या है एकोमोडेशन, आइए थोड़ा सा डिटेल में इसको समझते हैं। अगर कोई एम्प्लॉयर है जो अपने एम्प्लॉय को रहने के लिए घर देता है, फ्लैट देता है, हाउस देता है, तो उस केस में उसको एकोमोडेशन माना जाता है और इस एकोमोडेशन को रेंट फ्री भी दिया जा सकता है या कंसेशनल रेंट पर भी दिया जा सकता है, यानी बिल्कुल बिना रेंट के एम्प्लॉय को फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है या फिर कुछ कम रेंट पर ही जो है रहने के लिए जगह दी जाती है जो एम्प्लॉयर द्वारा दिया जाता है, जिसको इनकम टैक्स के अंदर ये बेनिफिट माना जाता है, पर्क्स माना जाता है और वो टैक्सेबल किया जाता है। यानी जो भी एकोमोडेशन दिया जा रहा है उसकी पर्क्स मानकर उसको टैक्सेबिलिटी यानी आपकी टैक्सेबल सैलरी का पार्ट माना जाता है। लेकिन इसके लिए कुछ कैलकुलेशन है, पॉपुलेशन बेस पर देखा जाता है कि 15% आपकी जो सैलरी होगी उसका 15% इसकी वैल्यूएशन होती है। ये जो 15% है वो आपकी इनकम में ऐड हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, ये जो 15% है एग्जाम्पल के तौर पर, लेकिन इसको कम करके सरकार ने अब 10% कर दिया है इस नोटिफिकेशन के अंदर। यानी ये जो 5% का जो है फायदा दिया गया है अलग-अलग पॉपुलेशन रेंज पर।
ये पूरा नोटिफिकेशन जो दिया गया है वो 1 सितंबर 2023 से लागू होगा, यानी अब आप अपनी टैक्स लाइबिलिटी को बचा सकेंगे, ज्यादा से ज्यादा सैलरी आप अपने घर पर ले जा सकते हैं अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको एकोमोडेशन प्रोवाइड किया है और आपकी वो सैलरी का पार्ट हो रहा है, तो अब आपको इसमें बेनिफिट दिया जाएगा। आइए जानते हैं पूरा नोटिफिकेशन और पूरा एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे कि कैसे आप इसका फायदा जो है वो उठा सकते हैं। अगर एक सैलरीड क्लास पर्सन है तो उसको कैसे ये फायदा मिलेगा, किन किन केस के अंदर फायदा मिलेगा, आइए डिटेल में थोड़ा सा इसकी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों जो नोटिफिकेशन जारी किया गया, नोटिफिकेशन नंबर 65 ऑब्लिक 2023, 18 अगस्त 2023 को ये जारी किया गया। इसके एक दिन बाद यानी 19 अगस्त 2023 को एक प्रेस रिलीज जारी करी गई जिसके अंदर इसका बाइफर्गेशन बताया गया है। इस नोटिफिकेशन के अंदर भी दिया गया और इस प्रेस रिलीज दोनों के अंदर इस बारे में बताया गया है कि जो रेसिडेंशियल एकोमोडेशन है, जो एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को प्रोवाइड करता है, एकोमोडेशन का मतलब यह है कि जो भी हाउस है, घर फ्लैट है या फार्म हाउस है, गेस्ट हाउस है, या फिर अगर कोई होटल है, मोटल है, सर्विस अपार्टमेंट है, मोबाइल होम है, शिप है, ऐसे सभी को जो है एकोमोडेशन माना जाता है। और ये जो एकोमोडेशन है वो एम्प्लॉयर द्वारा दिया जा रहा है। तो दो टाइप के एम्प्लॉयर हो सकते हैं, एक तो central government, state government type के एम्प्लॉय है और दूसरे जो एम्प्लॉयर है वो है प्राइवेट एम्प्लॉयर। तो central government, state government employer के रिलेटेड कोई भी बेनिफिट नहीं दिया गया, लेकिन जो प्राइवेट एम्प्लॉयर है जिसके अंदर जो एम्प्लॉयर है उसके खुद का अगर घर है, अनफर्निश एकोमोडेशन जो अपने एम्प्लॉय को प्रोवाइड कर रहा है, उसी में बेनिफिट और फायदा दिया गया है। अगर ये एम्प्लॉयर का जो घर है वो रेंटेड है या फिर लीज पर एम्प्लॉयर ने लिया है तो उस केस में बेनिफिट कुछ नहीं दिया गया है। जो सेम परक्यूजिट रेट पहले थी वही परक्यूजिट रेट अभी भी लागू है। लेकिन अगर एम्प्लॉयर का खुद का घर है, ऑनर खुद है एम्प्लॉयर और वो रेंट फ्री एकोमोडेशन दे रहा है, कंसेशनल एकोमोडेशन दे रहा है, अनफर्निश घर दे रहा है, तो उस केस में बेनिफिट जो है वो पॉपुलेशन हिसाब से दिया गया है। आइए देखते हैं क्या पॉपुलेशन और क्या रेट दी जाएगी, यानी क्या परक्यूजिट रेट पर आपके लिए टैक्सेबल सैलरी होगी। तो जो पहले जो प्रोविजन था जिसके अंदर जो पॉपुलेशन जो देखा गया था वो पॉपुलेशन 25 लाख के ऊपर देखा गया था 2001 के सेंसस के हिसाब से। यानी अगर आपकी 25 लाख से ज्यादा की पॉपुलेशन है जिसमें आप रहते हैं तो उस केस में आपको 15% ऑफ सैलरी आपकी परक्यूजिट रेट मानी जाएगी। और 25 से 15 लाख के बीच में है तो 10% और 15 लाख से कम है उस केस में 7.5% की रेट मानी जाएगी। लेकिन अब इन रेटों को और इन पॉपुलेशन को चेंज कर दिया गया है। अब ये जो 2001 का जो पॉपुलेशन था इसको बदलकर 2011 का पॉपुलेशन कर दिया गया, जिसके अंदर जो पॉपुलेशन थी वो 25 लाख से बढ़ाकर 40 लाख कर दी गई है और परक्यूजिट रेट को जो है वो रिड्यूस कर दिया गया है, जिससे आपको फायदा दिया जाएगा। आइए देखते हैं क्या नया प्रोविजन है, क्या नई प्रोबेशन रेट होगी, आइए समझते हैं। तो अगर आपकी जो पॉपुलेशन है वो 40 लाख से ज्यादा होगी 2011 के सेंसस के हिसाब से, तो 10 परसेंट की परक्यूजिट रेट जो है वो मानी जाएगी, यानी सैलरी का 10 परसेंट ही आपके लिए टैक्सेबल होगा। पहले ये 15 परसेंट था, पॉपुलेशन 25 लाख थी, लेकिन अब ये 10 परसेंट कर दी गई है, यानी सीधे सीधे आपको 5 परसेंट का फायदा दिया गया है। जो सेकंड इसके अंदर लिमिट दी गई है वो 15 लाख से 40 लाख की दी गई है, जिसके अंदर आपको 7.5 परसेंट की परक्यूजिट रेट मानी जाएगी। और 15 लाख से जिन पॉपुलेशन कम सिटीज के अंदर अगर आप रहते हैं उसमें अकोमोडेशन आपको मिलता है तो उस केस में 5 परसेंट की रेट दी गई है, 5 परसेंट की परक्यूजिट रेट मानी जाएगी। ये जो परक्यूजिट रेट है ये आपकी टैक्सेबल सैलरी का पार्ट हो जाएगा, जो पहले प्रोविजन के मुकाबले अब आपको फायदा दिया जा रहा है इस रेट के हिसाब से। दोस्तों हम एक और चीज यहां पर क्लैरिफाई करते हैं कि अनफर्निश्ड एकोमोडेशन होना चाहिए, फर्निश्ड एकोमोडेशन नहीं होना चाहिए। इसमें क्या अंतर है? फर्निश एकोमोडेशन वो एकोमोडेशन होता है जो एम्प्लॉयर द्वारा दिया जाता है, जिसके अंदर सिर्फ घर नहीं दिया जाता बल्कि उसके अंदर कुछ एमिनिटीज भी दी जाती है, जैसे कि एयर कंडीशनर हो गया, टेलीविजन हो गया। तो ये अगर फर्निश एकोमोडेशन दिया जा रहा है तो उसके अंदर कोई बेनिफिट नहीं है, लेकिन अनफर्निश अगर एकोमोडेशन दिया जा रहा है तो इस पॉपुलेशन का जो है वो अब जो है यहां पर नया चेंज इस नोटिफिकेशन द्वारा, इस प्रेस रिलीज द्वारा लेके आया है। तो एग्जाम्पल पर जाने से पहले दो इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें आ जाते हैं कि अगर आप सैलरी पर जो परक्यूजिट रेट कैलकुलेट होगी तो इसमें यह जानना जरूरी है कि सैलरी क्या है। तो सैलरी सिर्फ बेसिक सैलरी नहीं होगी, इसके अंदर डीएनएस अलाउंस आएगा जो रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए दिया जाता है, बोनस कमीशन भी आएगा, बेसिक सैलरी भी आएगी। लेकिन किन किन चीज़ों को एक्सक्लूड किया गया है कि अगर कोई परक्यूजिट दी जा रही है तो वो एक्सक्लूड कर दी जाएगी सत्रह दो के हिसाब से। अगर एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन है, प्रोविडेंट फंड एम्प्लॉय के, तो वो भी एक्सक्लूड किया जाएगा। कुछ अलाउंसेस है जो एग्जेम्प्टेड है, तो ये सभी चीज़ें जो वो एक्सक्लूड की जाएगी। इनके अलावा जो बेसिक सैलरी है, डीएनएस अलाउंस है, retirement benefit related, bonus, commission, ये इंक्लूड किया जाएगा और इस पर आपकी परक्यूजिट रेट जो है वो कैलकुलेट की जाएगी, यानी 10 परसेंट, साढ़े सात परसेंट, पाँच परसेंट ये रेट उस सैलरी पर कैलकुलेट की जाएगी। दोस्तों जो सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, जो 10 परसेंट, साढ़े सात परसेंट और पाँच परसेंट हमने आपको जो रेट बताई थी, जो परक्यूजिट रेट आपको बताई थी पॉपुलेशन के हिसाब से, इस रेट के अंदर अगर अगर कोई एम्प्लॉय है वो अपने एम्प्लॉयर को रेंट दे रहा है तो जो भी कैलकुलेशन निकल के आएगा और जो भी रेंट पे किया है वो उसमें से रिड्यूस कर दिया जाएगा। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये जानना भी जरूरी है। अब आते हैं अपने एग्जाम्पल पर और इन सभी चीजों को एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। दोस्तों आइए अब एग्जाम्पल समझते हैं। तो हिमेश एक एम्प्लॉय है जो एक्स वाई जेड कंपनी के अंदर एम्प्लॉय के रूप में मुंबई जैसे बड़े शहर के अंदर उनको एकोमोडेशन दिया गया उनके कंपनी द्वारा, रेंट फ्री एकोमोडेशन दिया जा रहा है अनफर्निश। अब जो हिमेश है उनकी सैलरी की बात करें, यानी क्या क्या पे उनको किया जा रहा है, तो बेसिक सैलरी दी जा रही है डेढ़ लाख रुपया पर महीने के हिसाब से।
डीएनएस अलाउंस की बात करें तो बीस हज़ार डीएनएस अलाउंस दिया जा रहा है, जिसके अंदर 50 परसेंट रिटायरमेंट बेनिफिट दिया जा रहा है। और बोनस या कमीशन मान लें तो बोनस के रूप में उन्हें पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से बोनस दिया जा रहा है। अब हिमेश को जो घर दिया गया था वो एक अप्रैल 2023 से ही दे दिया गया था, लेकिन हिमेश उसको ऑक्यूपाइड यानी रहने कब गए? एक नवंबर 2023 से। यानी हम जो कैलकुलेशन करेंगे वो नवंबर से लेकर मार्च के बीच में करेंगे, यानी पाँच महीने के अंदर कैलकुलेट करेंगे कि कितनी वैल्यू निकल के आती है जो रेंट फ्री एकोमोडेशन दिया गया है, अनफर्निश एकोमोडेशन दिया गया है एम्प्लॉयर द्वारा। आइए इसको कैलकुलेट करते हैं। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे पुराने प्रोविजन के हिसाब से। तो पुराने प्रोविजन के हिसाब से 25 लाख से ज्यादा की पॉपुलेशन है तो उसके अंदर 15 परसेंट परक्यूजिट रेट थी, तो इसके अंदर 15 परसेंट ऑफ सैलरी देखी जाएगी। तो सैलरी हमने आपको बताई थी। तो ये जो 15 परसेंट है, मुंबई जैसे बड़े शहर में 25 लाख से ज्यादा की पॉपुलेशन हो सकती है 2001 के अंदर, तो उस केस में 25 लाख से ज्यादा की पॉपुलेशन है। एग्जाम्पल मान के चलेंगे कि 15 परसेंट की रेट लागू हुई है। तो ये जो सैलरी दी गई थी जिसका पूरा कैलकुलेशन देखते हैं कैसे कैलकुलेशन निकल के आता है। तो सबसे पहले हमने आपको बताई थी बेसिक सैलरी डेढ़ लाख रुपए, तो डेढ़ लाख रुपए पर महीने है, तो मल्टीप्लाई बाय फाइव। इसके बाद जो डीएनएस अलाउंस है ट्वेंटी थाउजेंड है, जिसके अंदर फिफ्टी परसेंट रिटायरमेंट बेनिफिट है, तो फिफ्टी परसेंट रिटायरमेंट बेनिफिट ही हमें लेना है, यानी दस हजार मल्टीप्लाई बाय फाइव मंथ्स। इसके बाद जो थर्ड ऑप्शन था हमारे पास बोनस, जो पंद्रह हजार रुपये इंटू फाइव, इन सभी को अगर टोटल करें तो eight lakh seventy five thousand की सैलरी कुल कैलकुलेशन निकल के आता है, जिस पर फिफ्टीन परसेंट ओल्ड प्रोविजन के हिसाब से आपकी परक्यूजिट रेट मानी जाएगी, यानी एक लाख इकतीस हजार रुपये जो है आपका टैक्सेबल सैलरी मानी जाएगी, यानी ये परक्यूजिट माना जाएगा। रेंट फ्री एकोमोडेशन की ये वैल्यू जो है वो मानी जाएगी एक लाख इकतीस हजार रुपये। ये एक लाख जो इकतीस हजार निकल के आया है ये वैल्यू ऑफ परक्यूजिट माना जाएगा rent free un accommodation unfurnished accommodation का, यानी जो सर्विस जो बेनिफिट प्रोवाइड कर रही है उसकी वैल्यू ये मानी जाएगी। लेकिन अब जो नया नोटिफिकेशन है उसके थ्रू अगर कैलकुलेशन करें तो ये eight lakh seventy five thousand जो सैलरी निकल के आई है इस पर अब आपको टेन परसेंट ही जो है परक्यूजिट रेट लगेगी, यानी पॉपुलेशन 40 लाख से ज्यादा हो सकती है। तो अगर मुंबई जैसे शहर में 40 लाख से ज्यादा पॉपुलेशन है, 2011 का सेंसस है, तो उस केस में आपको 10 परसेंट की रेट लगेगी। 10 परसेंट के हिसाब से कैलकुलेट करें तो 87,500 का आपकी वैल्यू ऑफ परक्यूजिट निकल के आती है। सीधे सीधे आप डिफरेंस देख सकते हैं, आपकी जो परक्यूजिट है यानी टैक्सेबल सैलरी जो है वो 43,700 से कम हो जाती है। इसको अगर 30 परसेंट की टैक्स ब्रैकेट में आते हैं तो 13,000 का टैक्स का फायदा आपको मिल जाता है सीधे सीधे। यानी अगर ओवरऑल अगर हम एक छोटे से एग्जांपल से बताएं तो 10 लाख की अगर किसी की सैलरी है तो 5 परसेंट का फायदा उन्हें मिलता है, यानी पचास हजार की सैलरी आप खुद घर पर लेके जा सकते हो, उस पर आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना है।
तो ये पूरा एग्जाम्पल इसी बेस पर है कि आपकी जो पॉपुलेशन है वो 40 लाख से ज़्यादा मानकर चल रहे हैं मुंबई जैसे शहर के अंदर, और जो घर ऑक्यूपाइड किया गया वो ड्यूरिंग नवंबर से लेकर मार्च के पीरियड में किया गया है, यानी पाँच महीने का कैलकुलेशन हमने लेकर किया है। इसी के बेस पर ये एग्जाम्पल हमने आपको बताया कि कैसे आप अब बेनिफिट ले सकते हैं टैक्सेबल सैलरी के अंदर, यानी कैसे आप अपना टैक्स को बचा सकते हैं। अब दोस्तों इसके अंदर एक और पॉइंट निकल के ये आता है कि अगर हिमेश ने अगर अपने एम्प्लॉयर को यानी जो कंपनी है उसे रेंट देती है, पांच हजार रुपये पर महीना रेंट देती है, यानी पच्चीस हजार रुपये पांच महीने के हिसाब से, तो ये जो रेंट है वो 87,500 में से कम होकर 62,500 ही रह जाएगा। 62,500 जो है वो आपकी परक्यूजिट वैल्यू मानी जाएगी और वो आपके लिए टैक्सेबल होगी। तो दोस्तों ये पूरा एग्जाम्पल जो है इस कैलकुलेशन के थ्रू आप आसानी से समझ सकते हैं कि कैसे इस नोटिफिकेशन द्वारा जो है आपको फायदा दिया गया है, यानी जो सैलरीड क्लास पर्सन है जिनकी हायर सैलरी होती है उन जिनको एकोमोडेशन दिया जाता है एम्प्लॉयर द्वारा, उनको ये बेनिफिट दिया गया है। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हमने आपको डिटेल्स जानकारी दी है जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो 1 सितंबर 2023 से लागू होगा। अगर कोई एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को एकोमोडेशन देता है, रेंट फ्री एकोमोडेशन देता है, कंसेशनल रेट पर एकोमोडेशन देता है, अनफर्निश घर देता है रहने के लिए, तो उस केस में जो परक्यूजिट रेट है उसमें रिड्यूस किया गया है थ्रू इस प्रेस रिलीज के थ्रू जो 19 अगस्त को जारी करी गई थी और 18 अगस्त को यह नोटिफिकेशन 65 ऑब्लिक 2023 से जारी किया गया है, जिसके अंदर अगर कोई एम्प्लॉयर है जिसका खुद का घर है, प्राइवेट एम्प्लॉयर है, तो वो ये बेनिफिट जो है अब आपको दिया जाएगा, जो सैलरीड पर्सन है उनको दिया जाएगा। अब उन्हें जो परक्यूजिट जो रेट है वो अब कम लगेगी, यानी 5% कम लगेगी। पॉपुलेशन सेंसस के हिसाब से हमने पूरा नोटिफिकेशन डिटेल में देखा है। अगर इसके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट है इसके अंदर तो नीचे कमेंट करके आप हमें पूछ सकते हैं, जिसका रिप्लाई हम जल्द से जल्द आपको देने की जरूर कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।